Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज हम अपने Binary Search Playlist का वीडियो नंबर 19 करने जा रहे हैं, ओके। और आज का Leetcode है Leetcode नंबर 1870। मीडियम मार्क तो है बट ये बिल्कुल मीडियम नहीं है, ठीक है। ये इजी क्यों होगा? क्योंकि ऐसे बहुत सारे सिमिलर क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अगर आपने उसको बनाया होगा तो ये बन जाएगा, या फिर इसको बना लोगे तो वो सिमिलर क्वेश्चन जो मैं आपको दूंगा अभी थोड़ी देर के बाद, उसका लिस्ट दूंगा, लिस्ट ऑफ सिमिलर क्वेश्चन वो बन जाएंगे। और प्लीज़ ध्यान रखना, ऐसे क्वेश्चन Online Assessment में आते हैं। इसका एक बहुत सिमिलर क्वेश्चन है कोको ईटिंग बनानास, वो Amazon के Online Assessment में पूछा गया है, ठीक है। और भी बहुत जगह पूछा गया होगा। तो क्वेश्चन का नाम है minimum speed to arrive on time, okay. और इस क्वेश्चन को समझते हैं पढ़कर। क्वेश्चन लेंदी है बट बहुत ईजी है समझना, ज़्यादा कुछ फैंसी है नहीं इसमें। आपको एक फ्लोटिंग यानी कि, अ, फ्लोटिंग नंबर दे रखा है आवर, ठीक है, एक आवर दे रखा है। आवर बोले तो आपके पास सिर्फ इतना ही टाइम है, है ना, अ, amount of time you have to reach the office, ठीक है। आप या तो इससे जल्दी पहुंच जाओ या तो मैक्सिमम आप इतना टाइम लगा सकते हो ऑफिस जाने में, ठीक है। To commute to the office you must take N trains, ठीक है। आपको ऑफिस जाने के लिए जो एन ट्रेन्स अवेलेबल है आपको लेना ही लेना है वो ट्रेन्स इन सिक्वेंशियल ऑर्डर, वो भी, है ना। मतलब पहले जैसे मान लेते एग्जाम्पल को देखो, पहले 1 लोगे फिर 3 लेना ही लेना है, स्किप नहीं मार सकते किसी को भी, ठीक है। उसके बाद you are also given an integer array dist, ठीक है, of length n where distance I describes the distance of the ith train, ठीक है। मतलब ये जो दे रखा है ना, ये पहला ट्रेन एक डिस्टेंस कवर कर सकता है, दूसरा ट्रेन 3 डिस्टेंस, तीसरा ट्रेन 2 डिस्टेंस, ठीक है। ये ऐसे दे रखा है। Each train can only depart at an integer hour, so you may need to wait in between each train ride. इसका मतलब क्या हुआ समझो, जैसे मान लेते हैं ये जैसे 0 1 2 इंडेक्सिंग कर दिया मैंने। अगर आपने फर्स्ट ट्रेन जो है, ये जो फर्स्ट ट्रेन है, है ना, एक डिस्टेंस कवर कर रहा है ना, 1 किलोमीटर कवर कर रहा है, डिस्टेंस क्या है, 1 किलोमीटर है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि आपने ना, अ, स्पीड चुना 2, मान लेते हैं आप 2 के स्पीड से जा रहे हो, ठीक है। जो ट्रेन है वो 2 के स्पीड से जा रहा है, तो टाइम कितना लगेगा इस 1 डिस्टेंस को कवर करने में? Time is equal to distance by speed होता है, 1 बाई 2 यानी कि 0.5 लगेगा टाइम, ठीक है। कितना घंटा लगा? 0.5 आवर्स। तो 0.5 आवर्स जब लग गया तो आपने ये डिस्टेंस कवर कर लिया, अब आप यहाँ पर आए हो। बट पता है प्रॉब्लम क्या है, ये जो 0.5 है ना, 0.5, अब आपको नेक्स्ट जो इंटीजर आवर है यानी कि 0.5 के बाद इंटीजर आवर क्या आएगा, 1 आएगा ना, नेक्स्ट इंटीजर आवर, उस पर आप ट्रैवल कर सकते हो, ठीक है। 0.5 में आप स्टार्ट नहीं कर सकते इसको ट्रैवल करना, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि टाइम भले आप 0.5 आवर में ही यहाँ पर पहुँच गए भले, लेकिन आपको स्टार्ट इसका जस्ट नेक्स्ट जो इंटीजर नंबर होगा, 0.5 का नेक्स्ट इंटीजर नंबर कौन है, फ्लोटिंग नहीं, इंटीजर 1 है, या, या तो फिर आप बोल लो सील नंबर, इसका 0.5 का सील नंबर क्या है, 1 है। सीलिंग ऑफ 0.5 क्या है, 1 है। तो आप 1 इंटीजर टाइम में स्टार्ट कर सकते हो, है ना। यहाँ पर आपने 0.5 लगाया, ये एक वाला डिस्टेंस कवर कर लिया और यहाँ पर पहुँच गए, है ना। पहले सेकंड वाले ट्रेन के लिए पहुँच गए हो, बट आप स्टार्ट कब कर सकते हो, वनथ आवर में, है ना। यहाँ तक क्लियर है। ये यहाँ लिखा है if the first train ride takes 1.5 hours you must wait for an additional 0.5। क्यों? क्योंकि 1.5 का नेक्स्ट इंटीजर नंबर कौन है, 2 है, या तो फिर सील बोल लो इसको, seal of 1.5 is 2, ठीक है। Before you can depart on the second train, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट था, ओके। अब बोलता है कि return the minimum positive integer speed that all the trains must travel at you at for you to reach the office on time, ठीक है। ये बोलता है कि मिनिमम स्पीड बताओ जिसमें आप ट्रैवल करोगे ना सारे ट्रेन को, जिस स्पीड में आप सारे ट्रेन को ट्रैवल करोगे आप ऑफिस पहुँच जाओगे विद इन दिस आवर, ठीक है। और अगर नहीं पॉसिबल है तो भाई माइनस वन रिटर्न कर दो, ठीक है। तो अभी मैंने क्या लिया था, स्पीड 2 लिया था ना, देखते हैं अगर 2 स्पीड लेकर मैं चलूँ तो मेरा आंसर आता है कि नहीं, ठीक है। मैंने क्या बोला कि मैं क्या सोच रहा हूँ, स्पीड को ना 2 लेकर चलता हूँ, ओके, स्पीड को 2 लेकर चलता हूँ और डिस्टेंस मेरा कितना दे रखा है, पहला ट्रेन का 1 दे रखा है, तो टाइम कितना लगा, टाइम लगा डिस्टेंस बाई स्पीड यानी कि 1 by two that is 0.5। भले टाइम इतना लगा बट आपको वेट कितना करना पड़ेगा, 0.5 और वेट करना पड़ेगा, यानी कि आप 1 आवर आपको यहाँ लग गया, क्योंकि मैंने क्या बोला 0.5 एक डेसिमल नंबर है, आपको इंटीजर नेक्स्ट इंटीजर आवर में दूसरा ट्रेन आप डिपार्ट ये बोर्ड कर सकते हो। तो 0.5 में आपने ये कवर तो कर लिया, अच्छी बात है, बट आपको 0.5 आवर और वेट करना पड़ेगा ताकि आप इंटीजर नंबर तक पहुंच सको। तो 0.5 का सील मैंने लिया तो 1 आवर, यानी कि 1 घंटा भी आपको लग चुका है, ठीक है। चलो ठीक है, पहला डिस्टेंस तो कवर हो गया, अब दूसरे डिस्टेंस में आते हैं, ठीक है। इस बार डिस्टेंस क्या है, 3 है, तो टाइम कितना लगेगा, time is equal to distance by speed. Distance मेरा क्या है, 3 है, स्पीड क्या है, 2 है। अभी हम 2 स्पीड से चल रहे हैं ना, 2 ही स्पीड सबके लिए मान के रखा है, तो कितना हो जाएगा, 1.5 हो जाएगा। इसका ले लेते हैं सीलिंग 2 आवर, ठीक है। दो एक तीन घंटे लग गए हैं अभी तक आपने ये दोनों कवर कर लिया है। उसके बाद आते हैं सेकंड वाले में, डिस्टेंस इज इक्वल टू क्या है, 2 है, यहाँ पर आ गए हो, ठीक है। टाइम कितना लगा, distance by speed, 2 by speed 2 है मेरा 1, है ना, 1 लगा, 1 तो ऑलरेडी इंटीजर है, ठीक है। तो टोटल कितना टाइम लग गया, 1 प्लस 2, दो तीन चार, चार घंटे लग गए, ठीक है, 4 घंटे लग गए और आपको पहुंचना था 6 घंटे में, यानी कि गुड, यानी कि ये स्पीड भी सही है आपका, है ना। दो घंटे, दो अगर आप स्पीड 2 भी रखोगे तो ये आप 6 घंटे के अंदर पहुंच जाओगे। देखो 4 ही घंटे में पहुंच गए। बट क्वेश्चन में पूछा मिनिमम और मिनिमम स्पीड निकालना है, तो ऑब्वियस सी बात है। देखो अब, अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आने वाला है। अगर आप 2 के स्पीड से दो का स्पीड था ना आपका, दो के स्पीड से अगर आपकी सारी ट्रेन चलें तो आप चार घंटे पे पहुँच गए। ऑब्वियस सी बात है, दो से बड़ा कोई भी स्पीड लोगे, तीन, चार, सौ, हज़ार, कितना भी स्पीड बढ़ाओगे तो ऑब्वियस है ये ये चार घंटा और कम होता चला जाएगा ना, है ना, और भी जल्दी पहुँच जाओगे आप, हो सकता है एक घंटे में ही पहुँच जाओ या तो दो घंटे में ही पहुँच जाओ, ठीक है। बट मुझे Minimum Speed चाहिए तो मैं दो दो से ज़्यादा स्पीड क्यों देखूँगा, मैं दो से कम स्पीड में चेक करूँगा ना, मुझे Minimum Speed चाहिए। तो दो स्पीड में मैं तो पहुँच पा ही रहा था, देख रहे हो, अगर स्पीड मेरा दो था तो मैं तो पहुँच ही जा रहा था, कितने घंटे में पहुँच जा रहा था, चार घंटे में, ठीक है। तो ऑब्वियस है मैं और कम स्पीड में चेक करना चाहूँगा ना, मुझे Minimum Speed निकालना है, तो मैं वन के लिए चेक करूँगा। अगर स्पीड मेरा वन हुआ तो मैं कितने टाइम में पहुँचूँगा, पहुँच भी पाऊँगा कि नहीं छः घंटे में, ठीक है। तो देखते हैं अगर स्पीड मेरा वन है तो क्या होगा, वन थ्री टू था ना, मेरा डिस्टेंस क्या है, वन थ्री टू है ना, ठीक है। और ठीक है, पहले इस डिस्टेंस को पकड़ते हैं, टाइम कितना लगेगा, distance by speed one by one that is one. फिर टाइम कितना लगा दूसरे वाले के लिए, डिस्टेंस बाई स्पीड, डिस्टेंस क्या है तीन है, स्पीड क्या है वन है, थ्री। फिर टाइम कितना लगेगा, डिस्टेंस बाई स्पीड, डिस्टेंस है टू, स्पीड है वन, टू, तीन दो पाँच एक छः घंटा लगेगा और आप ऑफिस पहुँच जाओगे। यहाँ पर कितना घंटा लगा, छः घंटा लगा, और छः घंटे का लिमिट था भी तो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब आप पहुँच जाओगे टाइम पर ऑफिस, ठीक है। बट फ़ायदा देखो क्या हुआ, आपका स्पीड वन में ही आपने पहुँच गए office, speed is equal to one में ही आप ऑफिस पहुँच गए, यानी कि this is the minimum speed जिसमें आप पहुँच सकते हो। इसीलिए देखो आंसर में आउटपुट में ना वन था, ठीक है, वन था। देखो याद करो मैंने जब दो से निकाला था तो ऑब्वियस है मुझे मिल तो गया था आंसर, मैं तो पहुँच गया था ऑफिस, बट मुझे Minimum Speed चाहिए इसीलिए मैं दो के लेफ्ट गया, वन है ना, स्पीड वन से चेक किया, ठीक है। और स्पीड ज़ीरो तो हो नहीं सकता तो लेफ्ट और जाएंगे नहीं, यही मेरा आंसर है। और दो के राइट साइड क्यों नहीं गए, स्पीड तीन स्पीड चार क्यों नहीं किया, क्योंकि भाई मुझे मैक्स Minimum Speed चाहिए, है ना। और दो से अगर मैं पहुंच पा रहा हूँ तो तीन से भी पहुंच ही पाऊँगा, चार से भी पहुंच ही पाऊँगा ऑब्वियसली, ठीक है, इसीलिए मैं लेफ्ट साइड गया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। बट अगर मैं दो के स्पीड से चलता, ठीक है, और मैं नहीं पहुंच पाता, मान लेते मान लेते मुझे दस घंटा लग रहा था पहुंचने में, ठीक है, मान लेते हैं मुझे दस घंटे लग रहे थे पहुंचने में, तो इसका मतलब पक्का मुझे स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, तब मैं राइट साइड जाऊंगा, तीन घंटा पे ट्राई कर, तीन वाले स्पीड से ट्राई करूँगा, इससे भी नहीं हुआ तो चार वाले स्पीड पे ट्राई करूँगा, एंड सो ऑन, ठीक है। तो आपको इधर से हल्का हल्का INTUITION मिल चुका होगा कि स्पीड पर देख रहे हो मैं एक तरह से डिवीजन मार रहा हूँ कि अगर मेरा दो से नहीं हो पाया, अगर मेरा दो स्पीड से काम नहीं बन पाया तो मैं राइट साइड चला गया, ठीक है। और यहाँ देखो दो से काम अगर हो गया था, मैं पहुँच पा रहा था छः घंटे के अंदर, तो मैं लेफ्ट साइड चला गया, राइट साइड को पूरा स्किप मार दिया, है ना। यहाँ पर क्या किया, लेफ्ट साइड को पूरा स्किप मार दिया। तो और क्या दिख रहा है आपको यहाँ पर, Binary Search के अलावा कुछ दिख रहा है?
यहाँ तक समझे? दैट इज़ वाई ये Binary Search का क्वेश्चन है, है ना, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आपको तो इनपुट में डिस्टेंस दे रखा है और आपको स्पीड निकालना है, है ना, Minimum Speed निकालना है। और तो अभी हमने एक एग्जांपल ही से देख लिया, इस एग्जांपल से ही आइडिया लग गया कि ये Binary Search का ही INTUITION दे रहा है हमें, है ना। और यही था बिल्डिंग ऑफ INTUITION हमारा। देखिए आपने, हमने पहले दो स्पीड लिया, फिर दो स्पीड से काम बन गया तो तीन और चार के तरफ क्यों जाएंगे, हमको Minimum Speed चाहिए तो लेफ्ट साइड गए। या फिर दो स्पीड से अगर काम नहीं बनता तो मैं राइट साइड चला जाता और स्पीड बढ़ाना पड़ता हमें। तो ये तो Binary Search ही कर रहे हैं ना, लेफ्ट वाले सर्च स्पेस को घटा दिया, यहाँ पर ख-, हटा दिया, यहाँ पर राइट वाले सर्च स्पेस को ख़त्म कर दिया। Binary Search में यही तो होता है, ठीक है। अ, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गया कि ये Binary Search का ही क्वेश्चन है, INTUITION समझ में आ गया। और एक और चीज़ देखो तो क्वेश्चन में दे रखा है, क्वेश्चन में बड़ा क्लियर कट लिख दिया है कि भाई आपका जो स्पीड है ना, Minimum Speed, वो वन से टेन का पावर सेवन के बीच में ही होगा। ये क्वेश्चन मैं पहले ही बता दिया, तो मैं ना ये लाइन पढ़ते ही मैं समझ गया कि ये Binary Search का क्वेश्चन है। क्योंकि मैं क्या करूँगा, मैं बोलूँगा कि Minimum Speed एल जो वन से स्टार्ट करूँगा और मैक्सिमम स्पीड कितना दे रखा है, टेन का power seven, R is equal to ten का पावर सेवन में, ठीक है। फिर मैं मिड निकालूंगा और क्या, L plus R minus L by two, और इस मिड से ट्राई करके देखूंगा कि क्या इस मिड से अगर मैं डिस्टेंस निका-, टाइम निकालूं, जैसे ऐसे टाइम निकाल रहा था ना इसे मिड वाले स्पीड से, है ना, ये स्पीड ही तो है, ये स्पीड ही है ना, ये भी स्पीड है, ये मिड भी तो एक स्पीड निकाला हमने, ठीक है। अब ध्यान दो क्या कंडीशन हो सकता है, इस मिड स्पीड से, मिड स्पीड से रीच्ड ऑफिस, ठीक है, अगर ऑफिस पहुंच गए तब क्या करेंगे। देखो इस मिड स्पीड से आप ऑफिस पहुंच गए तो ऑब्वियस सी बात है इस मिड स्पीड से ज़्यादा और भी स्पीड बढ़ाओगे, है ना, तो डेफिनेटली ऑफिस पहुंचोगे, बट मुझे कम चाहिए तो मैं रिजल्ट में स्टोर तो कर लूँगा कि हो सकता है ये मेरा आंसर हो मिड स्पीड, बट मुझे और छोटा भी देखना है, है ना, तो मैं बड़ा की तरफ क्यों जाऊँगा, मैं इससे पहुँच ही जा रहा हूँ ऑफिस, तो मैं और छोटा आंसर देखता हूँ, तो मैं राइट साइड को हटा दूंगा, राइट को क्या कर दिया, मिड माइनस वन के बराबर कर दिया। यहाँ तक क्लियर है। दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है कि भाई अगर मिड स्पीड जो भी मैं चल रहा था जिस स्पीड से, नॉट रीच ऑफिस, अगर office I could not reach office, तो उस वक्त क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है इस स्पीड में मैं पहुंच ही नहीं पाया ऑफिस, तो रिजल्ट में तो स्टोर नहीं कर सकते ना इस स्पीड को। तो मैं, इसका मतलब क्या हुआ, मैं और कम स्पीड में तो बिल्कुल ट्राई नहीं करूँगा, क्योंकि अगर इस स्पीड से नहीं पहुँच पा रहा हूँ तो इससे छोटे स्पीड में भी कहाँ से पहुँच जाऊँगा मैं ऑफिस, ठीक है। तो मतलब मुझे स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, तो छोटा वाला जितना भी स्पीड होगा उसको मैं रिजेक्ट मार रहा हूँ, तो एल को मैं आगे बढ़ा दूंगा, मिड प्लस वन तक बढ़ा दूंगा। यहाँ तक क्लियर है।
ठीक है, ये आपको कंडीशन समझ में आ गया होगा कि Binary Search में ये कंडीशन आएगी। और अभी तक मैंने पूरा Binary Search लिखा नहीं है। सबसे बड़ा कन्फ्यूजन यही होता है ना कि वाइल में क्या डालेंगे। ठीक है, पहला कन्फ्यूजन तो ये होता है। दूसरा कन्फ्यूजन क्या होता है कि रिटर्न क्या करेंगे, रिटर्न एल करें या आर करें, ये तो पता ही नहीं होता। तो ये रिटर्न एल आर से बचने के लिए मैं हर बार क्या करता हूँ ना, I think कल वाला क्वेश्चन में भी मुझे यही करना चाहिए था, ज़्यादा क्लियर होता है वैसे। कल वाले क्वेश्चन में भी आप ऐसे कर सकते हो कि एक रिजल्ट वेरिएबल ले लो, उसी में स्टोर कर लो आंसर, ठीक है, और आर को जहाँ जहाँ आपको मूव करना है वो मूव करते रहो, ठीक है, और उस रिजल्ट को लास्ट में स्टोर कर दो। तो ये तो क्लियर हो गया कि मैं एल आर को रिटर्न ही नहीं करूँगा, मैं आर मैं रिजल्ट में स्टोर कर लिया करूँगा हर बार, तो रिजल्ट को ही रिटर्न कर दूँगा। एक ये प्रॉब्लम तो ख़त्म हो गया है ना, कि क्या रिटर्न करना है एल और आर, वो टेंशन ख़त्म हो गया। अभी सबसे बड़ी टेंशन यही होती है ये वाली कि वाइल एल क्या करें यहाँ पर, है ना, सबसे बड़ा टेंशन यही होता है। इसको देखो अभी कितना अच्छे से सॉल्व करेंगे हम लोग। तो देखो मैं ये एग्जांपल ले रहा हूँ समझाने के लिए। देखो मैंने तो ये बोला था ना कि वाइल मुझे नहीं पता अभी मैं क्या डालूँगा, ठीक है, हाँ मुझे मिड निकालना वो मुझे पता है, L plus R minus L by two, और एल आर आर भी क्वेश्चन से पता चल गया था कि एल वन रखेंगे और आर टेन का पावर सेवन रख लेते हैं मैक्सिमम स्पीड, ये भी क्लियर हो गया था। और उसके बाद यही चेक करना ना कि ये अगर मिड स्पीड में लूँ तो मैं छः घंटे से पहले पहुँच पा रहा हूँ कि नहीं। तो मैं कॉन्श-, मैं एक, अ, कॉल कर लूँगा, सॉरी एक फंक्शन कॉल कर लूँगा इफ़ पॉसिबल नाम से। उसमें मैं क्या चेक कर लूँगा कि भाई ये जो डिस्टेंस अरे में जितना भी डिस्टेंस है, ठीक है, क्या मैं कवर कर पा रहा हूँ इस, इस स्पीड से कम में, ठीक है। अभी मेरा करंट स्पीड क्या है, मिड ना, मिड ना बोल के इसको मिड स्पीड लिखते हैं, ज़्यादा मीनिंगफुल लगेगा, मिड स्पीड। अभी मैंने ये स्पीड चुना है, तो मैं ये चेक करूँगा कि अगर मैं सारे डिस्टेंस को इस मिड स्पीड से कवर करूँ तो जितना टोटल टाइम लग रहा है, अगर वो लेस देन या इक्वल टू मेरा जो आवर है, मतलब बहुत बढ़िया, मतलब मैं पहुँच पा रहा हूँ उतने टाइम में या तो उससे कम टाइम में। तो मैंने क्या बोला था कि मैं रिजल्ट में स्टोर कर लूँगा इस मिड स्पीड को, मिड स्पीड को, बट मैं और Minimum Speed निकालने की कोशिश करूँगा, यानी कि आर को मैं मिड माइनस वन भेज दूँगा, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है, मैं इस मिड स्पीड से अगर चलूँ तो मैं छः घंटे से अंदर, यानी कि ये आवर वाले घंटे से अंदर नहीं पहुँच पा रहा हूँ ऑफिस में, तो अब वैसे मुझे स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। तो स्पीड बढ़ाने के लिए क्या करेंगे, राइट साइड मूव करेंगे, L is equal to mid plus one, ठीक है। L is equal to mid करोगे ही नहीं, L is equal to mid speed क्यों करोगे, क्योंकि मिड स्पीड में तो पहुंच ही नहीं पाए ना, ये तो यहाँ चेक कर लिया आपने, तो मिड स्पीड क्यों दोबारा चेक करोगे, तो मिड स्पीड प्लस वन करो ना, ठीक है। ये चीज़ क्लियर है। और लास्ट में हमें क्या रिटर्न करना होगा, रिजल्ट, ठीक है। और ये जो पॉसिबल वाला चीज़ है ये भी हम डिस्कस करेंगे अभी थोड़ी देर बाद, बट पहले इस पर ध्यान देते हैं वाइल कंडीशन में क्या डालेंगे, ठीक है। तो इस पर ड्राई रन मारते हैं, तो ड्राई रन मारोगे तो एल का वैल्यू वन है, टेन का वैल्यू, आर का वैल्यू टेन का पावर सेवन है। तो टेन का पावर सेवन तो बहुत बड़ा है अभी के लिए। एग्जाम्पल के लिए मान के चलते हैं कि आर अभी हम थ्री तक पहुँच गए हैं, मान के चलते हैं कि आर की वैल्यू थ्री तक पहुँच गई है, ठीक है। तो इसका मिड निकालते हैं, मिड कितना निकलेगा, one plus three minus one by two, ठीक है, one plus one that is two. Mid speed two आ रहा है, ये बोल रहा है कि भाई दो का स्पीड इससे ट्राई करो कि पहुँच पा रहे हो कि नहीं, ठीक है। तो मैं दो का स्पीड से ट्राई करता हूँ, कितना टाइम लगेगा देखते हैं। Time is equal to distance by speed, ये मेरा डिस्टेंस है ना, डिस्टेंस बाई स्पीड, स्पीड में मिड स्पीड कितना है, दो है ना, डिस्टेंस वन है, वन बाई दो। यहाँ पर कितना लगेगा, डिस्टेंस है तीन, तीन बाई दो, दो बाई दो, ठीक है। अब ध्यान दो यहाँ पर वन बाई टू कितना, पॉइंट फाइव, लेकिन उसका सीलिंग लेंगे ना तो वन आ जाएगा। यहाँ पर वन पॉइंट फाइव, इसका सीलिंग कितना होगा टू, यहाँ पर वन, दो तीन चार, टोटल चार घंटे लगे। क्या चार घंटे less than equal to hour है, सिक्स है, येस, यानी कि ये करेक्ट आंसर हो सकता है। तो मैंने रिजल्ट में चार स्टोर कर दिया है यहाँ पर, रिजल्ट में चार स्टोर नहीं, मिड स्पीड, क्या स्पीड थी, टू थी, कि टू के स्पीड से चल रहे हैं तो मैं छः घंटा के अंदर पहुँच जा रहा हूँ ऑफिस। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। बट मैंने क्या बोला कि आर को मिड माइनस वन भेज देते हैं, आर को मैंने कहाँ भेज दिया, मिड माइनस वन, यानी कि टू। यहाँ तक क्लियर है। आर को मैंने, सॉरी टू नहीं, मिड, मिड स्पीड क्या था, टू था ना, तो आर को मैंने मिड माइनस वन भेज दिया, आर वन कर दिया अभी, देख रहे हो मिड स्पीड टू था ना, आर को देखो यहाँ क्या कर रहे हैं, मिड माइनस वन, यानी कि आर की वैल्यू वन हो गई। तो एल और आर दोनों अभी वन है, एल और आर दोनों अभी वन है, लेकिन आपके रिजल्ट में भी टू स्टोर्ड है, ठीक है। और आपको याद होगा कि इसका आंसर, इसका बेस्ट आंसर क्या है कि अगर स्पीड मेरा वन हो, ठीक है, अगर आपने एल लेस देन आर कर दिया तो आप, ठीक है, तो देखो L is equal to R है यहाँ पर, तो अभी तो ये वाइल लूप ब्रेक कर जाएगा, है ना, इक्वल टू आर का तो मैंने चेक डाला ही नहीं है, तो वाइल लूप ब्रेक कर जाएगा और हमारे रिजल्ट में दो ही रह जाएगा, which is not a correct answer, है ना। इसीलिए मैंने सोचा कि इज इक्वल टू आर तो डालना पड़ेगा, ठीक है, इज इक्वल टू आर डालना पड़ेगा। देखो कोई पैटर्न याद मत करो कि कब एल इज इक्वल टू या less than equal to R डालना है, याद मत करो यार, एक सिंपल सा ड्राई रन करो ना, इधर से ही पता चल गया कि इज इक्वल टू डालना ज़रूरी है। अब देखो L less than equal to R है तो अब ये लूप चल जाएगा क्योंकि एल अभी आर के बराबर है, तो अब मेरा मिड क्या आएगा, देखो मिड मेरा वन आ जाएगा, है ना, मिड मेरा वन आ गया इस बार।
मिड मेरा वन आ गया। अब मैं देखूँगा कि क्या वन के स्पीड से पॉसिबल है, देख लेते हैं। टाइम निकालते हैं यहाँ पर। Time is equal to distance by speed, one by one, three by one, two by one. Total time कितना लग गया? तीन दो पाँच एक छः घंटा लग गया। ये लेस देन इक्वल टू छः तो है ही, लेस देन इक्वल टू छः तो है, मतलब वी आर करेक्ट। तो result is equal to mid speed कर दिया, तो रिजल्ट को मैंने अभी वन से अपडेट कर दिया। ये चीज़ समझे? इस बार रिजल्ट देखो मैंने वन से अपडेट कर दिया इस बार, और लेकिन आर को मैंने बोला और कम स्पीड में जाने की कोशिश करते हैं, तो आर को मिड माइनस वन किया, तो आर क्या हो गया? ज़ीरो हो गया। अब देखो ये ब्रेक कर देगा while loop, L less than equal to R, one less than equal to zero है, नहीं तो ब्रेक कर गया। अब ब्रेक कर जाए तो सही है, मेरे रिजल्ट में करेक्ट आंसर स्टोर्ड है। मैं लास्ट में रिटर्न रिजल्ट कर दिया, वन मेरा आंसर था। ठीक है, ऐसे डिराइव किया करो, याद नहीं करना है कि हाँ ऐसा कंडीशन आएगा तो ऐसा सिचुएशन आएगा तो ये कंडीशन डालना है, ऐसे याद मत किया करो कभी भी। ठीक है, तो ये चीज़ तो हमारा क्लियर हो गया। और ये फंक्शन की बात करते हैं, ये फंक्शन की बात करते हैं पॉसिबल। ठीक है, पॉसिबल में क्या क्या भेजते थे? डिस्टेंस और मिनिमम मिड स्पीड भेज रहे थे। ठीक है, डिस्टेंस भेज देते हैं वन थ्री टू, और स्पीड कितना भेज रहे हैं कि अभी मेरा स्पीड है, मान लेते कुछ भी भेज दिया, स्पीड मान लेते दो भेजा है अभी हमने। ठीक है, तो टाइम ही तो निकालना था हमें, तो time is equal to zero point zero ले लो अभी के लिए। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो मुझे सिंपली क्या करना है, for int I is equal to zero, I less than N, I plus plus, ये डिस्टेंस है मेरा, मुझे टाइम ही तो निकालना है। ठीक है, तो अब देखो ध्यान दो, पहले तो टाइम निकाल लेते हैं कि करंट डिस्टेंस से कितना निकलेगा। Time is equal distance by speed होता है ना, डिस्टेंस है वन, करंट डिस्टेंस आई यहाँ पर है, one by speed one by two कितना है, ज़ीरो पॉइंट फाइव आया। ठीक है, तो मैं पहले चेक करूँगा ना कि ज़ीरो पॉइंट फाइव अगर ये ज़ीरो पॉइंट फाइव क्या है, डेसिमल है ना, ज़ीरो पॉइंट फाइव डेसिमल है, तो मैं इसका सीलिंग ले लूँगा। ठीक है, सीलिंग ले लिया ज़ीरो पॉइंट फाइव का, तो क्या आ गया, वन आ गया। तो वन ऐड करूँगा ना टाइम में, ये चीज़ समझ में आ गया। तो टाइम मेरा वन हो गया, time plus is equal to ceiling of T, यहाँ तक क्लियर है। सीलिंग ऑफ टी ऐड करना, ये मैंने आपको समझा दिया ऊपर ही। ठीक है, बट एक कैच है, एक बहुत ही बेसिक सा कैच है, वो आपको बताता हूँ। जैसे मान लेते हैं जो डिस्टेंस है ना, मान लेते हैं डिस्टेंस है टू थ्री फाइव सिक्स, कुछ भी डिस्टेंस है, और आपने कोई स्पीड ले लिया, ठीक है, एक्स। तो अगर ये वाले टाइम निकाला जब इससे डिस्टेंस बाई स्पीड से, तो टू बाई एक्स, ठीक है, three by x, five by x, six by x. देखो अब ध्यान दो, टू बाई एक्स अगर डेसिमल आता तो मैं उसका सीलिंग लेता, ठीक है, अब सीलिंग क्यों ले रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन में बोल रखा है ना कि नेक्स्ट ट्रेन जो आप पकड़ोगे, नेक्स्ट ट्रेन ये है ना, उसको आप इंटीजर आवर में ही पकड़ सकते हो। तो अभी वाला अगर मान लेते हैं डबल फ्लोट आ गया, तो उसी लिए मुझे, मैंने इसको सील ले लिया क्योंकि मुझे नेक्स्ट ट्रेन पकड़ना है अभी, ठीक है। मान लेते हैं ये भी फ्लो ये आ गया है ना, डेसिमल वैल्यू आ गया, तो इसका भी सील ले लूँगा। क्यों? क्योंकि मुझे अभी और ट्रेन पकड़ना है और वो इंटीजर आवर में ही पकड़ पाएंगे, तो इसको भी सीलिंग में कन्वर्ट कर लिया। इसको भी मान लेते हैं सीलिंग में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि नेक्स्ट ट्रेन अभी बचा हुआ है, अभी ये ट्रेन बचा हुआ है ना। अब देखो मान लेते हैं अगर ये सीलिंग आ गया ना, सॉरी ये अगर डेसिमल आ गया लास्ट वाला, तो खुद मुझे बताओ इसके बाद कोई ट्रेन है क्या? इसके बाद कोई ट्रेन है ही नहीं, तो सीलिंग में मैं कन्वर्ट ही नहीं करूँगा, ठीक है। ध्यान देना, Leetcode के एग्जाम्पल में ये समझा रखा है, बट मैंने आपको ऐसे समझाया है, ठीक है, कि लास्ट वाला जो ट्रेन होगा ना उसको आपको सीलिंग में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसके बाद आपको कोई ट्रेन पकड़ना ही नहीं है ना। सीलिंग में कब कन्वर्ट करते थे? क्योंकि नेक्स्ट ट्रेन जो होता था, नेक्स्ट ट्रेन जो भी आने वाला आपका, वो इंटीजर आवर में ही आने वाला, आप बोर्ड कर सकते हो उसमें, इसीलिए सीलिंग कर देते थे। बट इसके बाद तो कोई ट्रेन है ही नहीं ना, तो आप सीलिंग में क्यों कन्वर्ट करते हो? लास्ट वाले ट्रेन को आप डेसिमल में ही रहने देना, ठीक है। तो लेस देन एन ना करके मैं यहाँ पर less than N minus one कर देता हूँ, सबका सीलिंग ऐड कर दूंगा टाइम में, बस लास्ट में जो एन, एन जो ये तो less than N minus one है ना, तो जो लास्ट ट्रेन होगा जो एन माइनस वन एथ इंडेक्स में होगा, लास्ट डिस्टेंस, उसको डायरेक्टली ऐसे ही ऐड कर देंगे। कैसे ऐड कर देंगे? Time plus is equal to distance by speed. Last distance कौन सा है? Distance of N minus one. Speed जो भी मेरा, स्पीड मेरा एक्स था ना, स्पीड जो भी मैंने भेजा है एक्स, लास्ट वाले को बिना सीलिंग के ऐड करना है, क्योंकि उसके बाद आपको कोई ट्रेन पकड़ने की ज़रूरत ही नहीं है, है ना, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट था, बस ये एक छोटा सा चीज़ बताना था, इसीलिए मैंने ये पॉसिबल वाला फंक्शन पूरा बताया है, ठीक है। तो हमने हर चीज़ सीख लिया कि Binary Search का क्वेश्चन क्यों है ये, दूसरा Binary Search का क्वेश्चन क्यों है उसमें INTUITION भी समझ गए थे कि क्यों Binary Search का क्वेश्चन है। दूसरा क्या है कि भाई, जो Binary Search का कंडीशन होता है, है ना, लेस देन इक्वल टू या क्या करके भेजना है, वो सब कैसे सॉल्व किया हमने, है ना, ड्राई रन करके। और रिजल्ट नाम के वेरिएबल में स्टोर कर लिया करो हमेशा आंसर, ताकि आपको लास्ट में झंझट ना हो कि एल रिटर्न करना है या आर रिटर्न करना है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझी। और तीसरा अभी हमें क्या है कि भाई सिमिलर Porblems क्या क्या है, ठीक है। मैं सिमिलर Porblems अभी जस्ट आपको दिखाता हूँ, और ये क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद मैं चाहता हूँ कि आप लोग जाओ और उन सिमिलर क्वेश्चंस को ज़रूर से बनाओ, ठीक है। तो चलो Leetcode में इसका कोड करते हैं और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी उसी वक्त देख लेंगे।
तो चलो इसका कोड करते हैं, अपने Binary Search है, इस क्वेश्चन को फिनिश करते हैं, ठीक है। और ब्रूट फोर्स भी आपको बहुत सिंपल लग गया होगा कि आप देखो ब्रूट फोर्स मैंने डिस्कस की नहीं किया, बट काफ़ी सिंपल है ब्रूट फोर्स। क्वेश्चन में दे रखना रखा है ना कि आपका जो मैक्सिमम टाइम होगा ना, है ना, वो वन से लेकर टेन का पावर सेवन तक ही होगा, ठीक है। देखो यहाँ पर देखो, answer will not exceed ten का पावर सेवन, ठीक है। तो अब ठीक है, आप आप स्पीड को वन से ट्राई करो, अगर वन से हो गया तो आपका वही आंसर होगा, नहीं हुआ वन से तो टू से ट्राई करो, टू से हो गया तो वही आंसर होगा, नहीं हुआ तो थ्री से ट्राई करो, फोर से ट्राई करो, टेन का ऐसे ही जाते जाते टेन का पावर सेवन तक ट्राई करो, है ना, टेन का पावर सेवन तक आपको ट्राई करना है। और जिससे भी आप ये इस आवर से कम या इक्वल टू में पहुंच गए ऑफिस, तो वही आपका आंसर होगा, क्योंकि मैं मिनिमम से मैक्सिमम तक जा रहा हूँ। तो जो सबसे पहला मिनिमम नंबर मिल गया, मिनिमम स्पीड मिल गया जिसमें आप पहुँच सकते हो ऑफिस में विद इन आवर, ये जो आवर वेरिएबल दे रखा है इसमें, तो वही आपका आंसर होगा। तो ड-, तो आप ब्रूट फोर्स तो डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, बट मेन है इसका Binary Search समझना था हमें, ठीक है। और देखो सिमिलर प्रॉब्लम्स इतने सारे हैं इसके, Coco eating bananas, capacity to ship packages, minimum number of days to make M buckets, magnetic force between two balls, allocate minimum number of pages, जो कि गीक्स फॉर गीक्स का लिंक मैंने यहाँ दे रखा है। और आपको ये सारे मिल जाएंगे, आप मेरे GitHub Repo में जाओगे, अरे वाले रेपो के अंदर Binary Search का एक रेपो है, उस Binary Search में जाओगे तो ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, है ना, ये minimum speed to arrive on time question मिल जाएगा। वहाँ पर मैंने ये चिपका रखा है ये पूरा, ठीक है। तो मैं यहाँ से हटा देता हूँ, वहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो चलो, अ, स्टार्ट करते हैं। मैंने क्या बोला कि एल मेरा सिंपली दे रखा है, वन से स्टार्ट करूँगा, स्पीड मिनिमम इतना ही हो सकता है, ठीक है। और मैक्सिमम स्पीड दे रखा है टेन का पावर सेवन, तो वन ई सेवन लिखोगे तो टेन का पावर सेवन होता है, ठीक है। और मिन स्पीड माइनस वन रख लेते हैं, अगर कुछ नहीं निकल पाया तो माइनस वन रिटर्न करना है लास्ट में, ठीक है। While L less than equal to R करेंगे, वो भी आपको अब क्लियर हो चुका है अच्छे से, है ना। अ, मिड निकालते हैं, L plus R minus L by two, mid, mid ना बोल के मिड स्पीड बोलते हैं, ज़्यादा अच्छा लगेगा, मिड स्पीड, ठीक है। इफ़ अगर पॉसिबल है सारे डिस्टेंस कवर करना with this min speed, mid speed sorry, है ना, और जो टाइम लगा वो लेस देन इक्वल टू अगर आवर हो गया तो भाई ये मेरा रिजल्ट हो सकता है, तो result is equal to mid speed, ठीक है। लेकिन मैं और बढ़िया आंसर निकालने की कोशिश करूँगा, तो R is equal to mid minus one. देखो आर इक्वल टू मिड में क्यों नहीं गए, क्योंकि मिड मैंने ऑलरेडी स्टोर कर रखा है, तो वो दोबारा उसको ट्राई करने की ज़रूरत भी नहीं है, मिड स्पीड माइनस वन। और अगर ऐसा नहीं है तो L is equal to mid underscore speed plus one करेंगे, ठीक है। मिड स्पीड के बराबर क्यों नहीं किया यहाँ पर, क्योंकि मिड स्पीड ऑलरेडी हमने चेक कर रखा है, यहाँ पॉसिबल है ही नहीं, तो मिड स्पीड क्यों दोबारा चेक करोगे, तो प्लस वन यहाँ कर दिया, ठीक है। और लास्ट में हमें क्या करना है, रिटर्न मिन स्पीड रिटर्न कर देना है, ठीक है। अब बस हमें पॉसिबल वाला फंक्शन लिखना है, ये हमें क्या रिटर्न करेगा, डबल में टाइम रिटर्न कर देगा कि कितना टाइम लग रहा है पूरा डिस्टेंस कवर करने में if we take this speed जो मैं जब मैं भेज रहा हूँ मिड स्पीड, ठीक है। Vector of int and distance यहाँ पर भेज दिया, और क्या भेज रहे हैं, मिड स्पीड जो है मेरा, जो मैंने स्पीड चुना है इंट मिड स्पीड, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं, double time is equal to, इसमें ऐड करते जाएंगे सारा टाइम, ठीक है। Int n is equal to distance dot size for int I is equal to zero, I less than n minus one, I plus plus, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। Double T is equal to time is equal to distance by speed होता है ना, तो डबल में कन्वर्ट कर लेते हैं, distance of I, distance by speed है ना, मिड अंडरस्कोर स्पीड है, ठीक है। सिंस हमने इंट में भेजा है तो सबको डबल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। Time is equal to distance by speed निकालते हैं, निकाल लिया। Time plus is equal to इस टी को ऐड करना है हमें, लेकिन सील करके हर बार ऐड करेंगे, ठीक है। हमें चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है कि ये डेसिमल है भी कि नहीं, क्योंकि वन का, वन का सील क्या होता है, वन ही होगा, ठीक है। वन पॉइंट फाइव का सील क्या होगा, टू होगा, ठीक है। तो अगर ये नॉन डेसिमल भी हुआ टाइम तो वन है तो वन का वन ही रह जाएगा, तो उसका टेंशन नहीं है, ठीक है। बस लास्ट वाले का हमें सील नहीं निकालना है, इसीलिए यहाँ पर अलग से ऐड करेंगे। Time plus is equal to same यही लिखते हैं यहाँ पर, बस डिस्टेंस यहाँ पर एन माइनस वन यानी कि लास्ट वाला डिस्टेंस के लिए रिटर्न यहाँ पर टाइम कर देंगे, ठीक है। और कोको ईटिंग बनानाज और, और जो भी क्वेश्चन है सब में इसी तरह का लॉजिक है, एकदम सेम कोड है। यहाँ पर पॉसिबल किसी और तरीके से चेक किया होगा कोको ईटिंग बनानाज में या और भी अलग अलग क्वेश्चन में, बाकी सब कुछ सेम है, ठीक है। सबमिट करके देखते हैं कि हमारा आंसर सेलेक्ट हो रहा है, सबमिट हो रहा है कि नहीं। यहाँ सील की स्पेलिंग मैंने गलत कर दी है, सी ई I L होगा, ओके। और यहाँ पर रिजल्ट नहीं करके मिन स्पीड है हमारा, राइट, रिजल्ट वेरिएबल नहीं है। Let's see if you are able to pass all the test cases. और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी बहुत हद तक क्लियर हो गया होगा आपको यहाँ पर, ठीक है। देखो यहाँ बताता हूँ, टाइम स्पीड, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है। देखो यहाँ पर हम ओ ऑफ एन लगा रहे हैं ना, ओ ऑफ एन, ठीक है। तो ओ ऑफ एन इसमें लग रहा है, हर बार ये मैं कॉल कर रहा हूँ ओ ऑफ एन, ठीक है। ओ ऑफ एन यहाँ पर लग रहा है। और ये Binary Search क्या लग रहा है, लॉग ऑफ, मान लेते हैं आर माइनस एल, जो डिस, जो आर माइनस एल दे रखा है यहाँ पर ना, मान लेते हैं टोटल कितने एलिमेंट्स हैं आर और एल के बीच में, के एलिमेंट्स हैं मान लेके चलते हैं, मतलब हमारा सर्च स्पेस जो है वो के है, ठीक है। तो लॉग ऑफ के लगेगा Binary Search के हिसाब से, लॉग ऑफ के, और हर टाइम एन लग रहा है ना, यहाँ पर एन लगा रहे हैं, यहाँ पर एन इंटू लॉग के हो जाएगा total, n into log of k. यहाँ तक क्लियर है। तो I hope I was able to help. कोई भी डाउट होता है raise in the comment section, I try to help you out. See you guys in the next video. Thank you.